Hello friends, welcome to technical episode pro. मैं हूं subhankar. तो फ्रेंड्स, आज की इस video में हम जानेंगे pmgdisha payment के बारे में। तो pmgdisha payment कब आएगा, अभी तक क्यों नहीं आया, तो सारे हम इस video में जानेंगे। तो ये video आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो इस video को आप शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए फ्रेंड्स, video को शुरू करते हैं। तो video को शुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह बोलूँगा, अगर आपने पहली बार मेरे चैनल पे आया है एंड अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कीजिए एंड साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, video को शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, pmgdisha payment अभी तक क्यों नहीं आया एंड कब तक आएगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगा। लगभग वन वीक पहले, यानी छः से सात दिन पहले pmgdisha का जो इनवॉइस है वो जनरेट हो चुका है, लेकिन अभी तक पेमेंट क्यों नहीं मिला। हर महीने आपको दस से पंद्रह तारीख के अंडर पेमेंट आ जाता है। आज है पंद्रह तारीख, मैं आज इस video को बना रहा हूँ, लेकिन अभी तक pmgdisha का पेमेंट रिलीज नहीं किया गया है। तो आप लोगों ने ये भी सुना होगा कि टेन ओलंपियाड अगर आपने नहीं किया है तो आपका पेमेंट होल्ड कर दिया जाएगा, ऐसे भी कुछ न्यूज़ आया था। तो मैं आपको डिटेल्स में बता देता हूँ। तो देखिए friends, first of all pmgdisha का पेमेंट बहुत जल्द रिलीज होने वाला है। तो pmgdisha का पेमेंट बहुत जल्द रिलीज कर दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर सीएससी ने कुछ टारगेट रखा है, अगर आप उसको फुलफिल नहीं करते हो तो आपका पेमेंट होल्ड हो सकता है। तो क्या है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए, मेरे district team and state team से मैंने बात किया है, तो मुझे पता चला है कि एवरी जो pmgdisha का सेंटर है उनको टेंथ ओलंपियाड स्टूडेंट को रजिस्टर्ड कराना होगा। आप लोगों ने देखा भी था कुछ दिन पहले यहाँ पर से एक नोटिफिकेशन भी जा रहा था कि every pmgdisha centre please register tenth olympiad student. तो देखिए, ओलंपियाड का भी मैं साइड यहाँ पर ओपन करके रखा हूँ, ओलंपियाड के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। ओलंपियाड में आप देखिए यहाँ पर स्टूडेंट को रजिस्टर कर सकते हो एंड यहाँ पर देखिए क्लास थ्री से क्लास ट्वेल्व के जो स्टूडेंट है उनको आप ये कोर्स बेच सकते हो एंड यहाँ से भी आप आय कर सकते हो। तो मैं इसके रिलेटेड एक अलग से video बना दूंगा, तो वो video बहुत जल्द मेरे चैनल पे आ जाएगा। तो आज का जो टॉपिक था pmgdisha payment, तो देखिए अभी सीएससी ने ये तो मैंडेटरी कर दिया गया कि आपको टेंथ स्टूडेंट रजिस्टर्ड कराना होगा ओलंपियाड का। तो आप एक बार चेक कर लीजिए, अगर आपने अभी तक नहीं किया तो क्विकली कर लीजिए, क्योंकि अगर आपका पेमेंट होल्ड हो जाता है तो बहुत सारे प्रॉब्लम होता है उसको रिलीज करने में, क्योंकि आपको डीसी के साथ कांटेक्ट करना होगा या डीएम के साथ कांटेक्ट करना होगा, उसके बाद वो मेल करेगा, तो एक लंबा प्रोसेस है। तो होल्ड होने से पहले आप जो टारगेट सीएससी ने आपको दिया है इसको कंप्लीट कर देंगे तो आपका पेमेंट रिलीज हो जाएगा। दूसरे बात आपको ध्यान रखना है कि आपने डिजीनेम किया है या नहीं। तो पिछले मंथ का जो पेमेंट था बहुत लोगों का होल्ड किया गया था। क्यों किया गया था? क्योंकि उन्होंने डिजीनेम नहीं किया था। तो डिजीनेम क्या है? तो फ्रेंड्स देखिए, आपको सीएससी डिजीनेम लिख के सर्च करना है। तो जैसे सर्च करोगे ये जो वेबसाइट आएगा इसको आपको ओपन करना होगा। तो डिजीनेम यानी डिजिटल आइडेंटिटी, अभी इसको मैंडेटरी कर दिया गया है। जितने भी सारे सीएससी सेंटर है उसका एक ऑफिशियल वेबसाइट हो, डिजिटल आइडेंटिटी हो, ताकि लोगों को भी आपके साथ कनेक्ट होने में आसानी हो। अगर आपके पास एक डिजिटल आइडेंटिटी है, एक अपना वेबसाइट होगा तो बहुत ही अच्छा होगा, लोग आपके साथ कनेक्ट अच्छे से कर पाएंगे वेबसाइट के थ्रू। तो इसीलिए सीएससी ने डिजीनेम भी मैंडेटरी कर दिया है। अगर आपने डिजीनेम भी नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि इसके लिए भी पेमेंट होल्ड हो सकता है। पिछले महीने भी बहुत लोगों का होल्ड किया गया था, ये प्रूफ के साथ है। अगर आप YouTube में सर्च करोगे तो बहुत सारा ऐसा वीडियो मिल जाएगा जहाँ पर बताया गया है कि पेमेंट होल्ड किया गया था। मेरा खुद का ही पेमेंट होल्ड हो गया था क्योंकि मैंने डिजीनेम नहीं किया था, तो बाद में मैंने डिजीनेम कर लिया एंड उसके बाद मेरे पेमेंट को रिलीज कर दिया गया। उसके बाद आपको एक और बात ध्यान देना है, ग्रामीण स्टोर, आपका जितने भी सारे स्टूडेंट है तो आप pmgdisha में जिसको रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, जिसका एग्जाम ले रहे हो, तो उसके जो स्मार्टफोन है उस स्मार्टफोन एक ग्रामीण स्टोर का जो एप्लीकेशन है उसको भी आपको इंस्टॉल कर देना है। तो ये सारे क्राइटेरिया आपको पूरे करना होगा, तभी जाके pmgdisha का पेमेंट आपका रिलीज किया जाएगा। तो मैं आज के डेट पे मेरे state team and district team उसके साथ बात किया है, तो मुझे पता चला है कि pmgdisha का पेमेंट बहुत जल्द रिलीज हो जाएगा। कुछ काम चल रहा है इसलिए इसको होल्ड पे रखा गया है। तो एक से दो दिन के अंडर ही आपका पेमेंट आ जाएगा। अगर एक से दो दिन के अंडर नहीं आता है तो आपको 20 तारीख तक वेट करना होगा। तो 20 तारीख तक सभी का पेमेंट रिलीज कर दिया जाएगा। अभी तक का जो हमारा डीएम या डीसी है उन्होंने मुझे बोला है, स्टेट टीम के साथ भी बात किया है एंड वहाँ से भी मुझे यही रिप्लाई आया कि ये जो क्राइटेरिया दिया गया है इसको आप फुलफिल कर लो तो आपका पेमेंट बहुत जल्द रिलीज कर दिया जाएगा एक या दो दिन के अंडर। तो जो भी वीएलई भाई ऐसा है कि अभी तक डिजी नेम नहीं किया, सीएससी ओलंपियाड नहीं किया, तो ये सब कर लीजिए, क्योंकि अगर आपका पेमेंट होल्ड हो जाता है तो बहुत ही परेशानी हो सकता है आपको उसको रिलीज करने में।
क्योंकि जो आने वाला है उसको अगर होल्ड कर दिया जाए तो आप भी समझ सकते हो उसको रिलीज कराने में कितना प्रॉब्लम हो। तो अगर आप चाहते हो कि इस प्रॉब्लम में ना फंसो तो इसलिए आपको डिजीनेम, ओलंपियाड या ग्रामीण स्टोर जो भी टारगेट दिया गया है आप उसको फुलफिल कर लीजिए। एंड एक बार आप ज़रूर अपने डीएम या डीसी से भी बात कर लेना जो ओलंपियाड है। तो यहाँ पर टेंथ स्टूडेंट अगर आप रजिस्टर्ड करोगे तो बारह सौ रुपये के आसपास आपका यहाँ पर चार्ज कटेगा। ये जो ओलंपियाड है आप स्टूडेंट को बेच सकते हो, तो ये जो ओलंपियाड है ये फ्री नहीं है, ये आपको स्टूडेंट को देना होगा, बदले में कुछ पैसे वहाँ से आपको लेना होगा स्टूडेंट के साथ, क्योंकि ऑनलाइन कोर्स है, आप उसको एक कोर्स दे रहे हो, यहाँ से वो कुछ सीख सकता है एंड ये बहुत ही अच्छा कोर्सेस है। तो देखिए फाइनली तो फाइनली देखिए pmgdisha का पेमेंट बहुत ही जल्द आ जाएगा, आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एंड एक और बात मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगा, जो pmgdisha एप्लीकेशन को लेकर प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे आप करने जा रहे हो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन के थ्रू, तो वहाँ पर 1.0 अपडेट करके कुछ एरर आ रहा है। तो कुछ दिन पहले भी ये एरर आ रहा था, लेकिन बीच में उसको सही कर दिया गया था, एप्लीकेशन को अपडेटेड कर दिया गया था, लेकिन फिर से ये एरर आने स्टार्ट हो गया। तो जब एप्लीकेशन अपडेट हो गया था, मैंने भी वीडियो बनाया था, तो वहाँ पर भी मुझे कमेंट आने लगा कि आप फेक वीडियो दे रहे हो, अ, हमारा जो pmgdisha का एप्लीकेशन है काम नहीं कर रहे। तो इसीलिए मैंने उस वीडियो को डिलीट कर दिया, क्योंकि जब मैंने वीडियो पोस्ट किया था तब pmgdisha एप्लीकेशन काम कर रहा था, लेकिन फिर से सर्वर एरर स्टार्ट हो गया एंड फिर से वो एरर आने लगा है। तो इसके बारे में भी मैंने बात किया है मेरे डिस्ट्रिक्ट टीम या स्टेट टीम से, तो मुझे बोला है कि बहुत जल्द इसको भी सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा, उन्होंने ऑलरेडी रिपोर्ट कर दिया है सेंट्रल टीम को। तो मैं आशा करती हूँ कि बहुत ही जल्द pmgdisha payment आ जाएगा एंड pmgdisha एप्लीकेशन का भी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही बताना था। तो ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ। अगर आप कुछ पूछना चाहते हो तो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, उसका भी रिप्लाई मैं ज़रूर दूंगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड अभी तक अगर मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe भी कर दीजिए, इस तरह से न्यू न्यू वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।